जय श्री राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, सुरक्षित होंगे। दोस्तों, यदि आपकी कुंडली में मांगलिक दोष है जिसके कारण आपके विवाह में बाधाएं उत्पन्न हो रही हैं, विवाह में विलंब हो रहा है, या कोई भी कारण जिसकी वजह से आपका विवाह नहीं हो पा रहा है, या फिर आप किसी खास इंसान से विवाह करना चाहते हैं और वो या उसके घर वाले मान नहीं रहे या आपके घर वाले नहीं मान रहे हैं, या फिर किसी भी प्रकार की कोई बाधा उत्पन्न हो रही है आपके विवाह में, तो आज हम आपको एक ऐसा दिव्य प्रयोग बताने जा रहे हैं जिसको करने से आप जिसको दिल से चाहते हैं, पूरी शिद्दत से चाहते हैं, जिससे शादी करना चाहते हैं, तो उससे आपका विवाह ज़रूर हो जाएगा। तो बने रहिएगा मेरे साथ वीडियो के अंत तक और वीडियो ध्यानपूर्वक पूरा ज़रूर देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा उपाय कैसे करना है, कब तक करना है और किसे करना है। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे। उससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और सभी के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। साथ ही बेल आइकन पर भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा जिससे कि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सकें और आप उनका लाभ उठा सकें। तो चलिए जानते हैं उपाय। दोस्तों, यह उपाय माता पार्वती का है। माता पार्वती की कृपा अगर हम पर हो जाए तो सिर्फ विवाह ही नहीं, हमारे हर बिगड़े हर रुके कार्य बन जाते हैं। तो इस उपाय में मैं आपको बताऊंगी कि आपको माता को प्रसन्न कैसे करना है। दोस्तों, माँ पार्वती के 108 नामों की जो श्रृंखला है वो अद्भुत शक्तिशाली है। एक प्रक्रिया के अंतर्गत यदि आप इसका पाठ करते हैं पूरी श्रद्धा, विश्वास और भक्ति से, तो वो एक जादुई वशीकरण का काम करती है। माता के 108 नाम इस प्रकार हैं। तो दोस्तों, इन 108 नामों का जाप आपको सोमवार से प्रारंभ करना है। इसमें कोई ज़्यादा कार्य पूजा पाठ नहीं करना है, बस आपको यह पाठ 108 दिनों तक करना है। यह पाठ लड़का लड़की कोई भी कर सकते हैं अपना मनचाहा जीवन साथी पाने के लिए। बस इसमें खास ये है कि इस जाप क्रिया, इस प्रयोग को आपको गुप्त रखना है, किसी को कहना या बताना नहीं है कि आप क्या कर रहे हैं। यह प्रयोग आप सुबह शाम किसी भी वक्त कर सकते हैं। इस बात का खास ध्यान रखें, जब भी प्रयोग करें स्नान ध्यान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करके ही करें। इसके लिए आप पूर्व दिशा में मुख करके बैठ जाएं और माता के सामने धूप दीप प्रज्वलित कर माता से प्रार्थना करें कि आप अपने मनचाहे वर वधू की प्राप्ति हेतु ये अनुष्ठान करने जा रहे हैं। माता, कृपा कर हमारी पूजा स्वीकार करिए और अपना आशीर्वाद दीजिए। फिर आपके घर में जाप करने के लिए जो भी माला उपलब्ध हो उससे 108 बार माता के 108 नामों का जाप कीजिए।
माला के हर एक मनके पर माता के एक नाम का जाप करना है। मतलब कि ऐसा मत करिएगा कि आप एक नाम का 108 बार जाप करें। एक माला में पूरे 108 नामों का जाप करना। 108 मनकों की माला होती है तो वो पूरी माला में पूरे 108 नामों का जाप हो जाए। इस तरह से तीन माला का जाप नित्य प्रतिदिन करें। लड़कियां अशुद्धि के दिनों को छोड़कर 108 दिन काउंट करेंगी। 108 दिन पूरा होने पर तीन कन्याओं को भोजन कराएं और उपहार स्वरूप कुछ भेंट दें। छोटा मोटा कुछ भी हो सकता है, आप अपनी श्रद्धा, अपनी सामर्थ्य के अनुसार भेंट दें। आप देखेंगे दोस्तों, 108 दिन पूरा होने से पहले ही आप जिससे चाहते हैं उससे आपका रिश्ता तय हो जाएगा। आपके रिश्ते में आ रही सारी बाधाएं दूर हो जाएंगी और शीघ्र ही आपका विवाह उसके संग हो जाएगा। दोस्तों, यकीन मानिए, मेरे जान में जिस जिसने भी यह प्रयोग किया है उसको इसका फल मिला है। माता के 108 नाम मामूली चीज़ नहीं है। अगर आपने इन्हें सिद्ध कर लिया तो ये पूर्णतः एक वशीकरण का काम करते हैं। और 108 दिन में यदि आप नित्य प्रतिदिन तीन माला का जाप करेंगे तो आपको ये नाम सिद्ध हो जाते हैं। इसलिए एक बार इस उपाय को ज़रूर करके देखिएगा, पर विश्वास के साथ आजमाइए, परंतु विश्वास के साथ। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब ये उपाय ज़रूर करेंगे और आपको आपका मनचाहा जीवन साथी ज़रूर मिलेगा। ये वर्ष खत्म होने से पूर्व आपका विवाह ज़रूर हो जाएगा। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक, सभी के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मनोकामना पूर्ति है तो कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए उपाय के साथ। तब तक आप सब हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए। जय श्री राधे, हर हर महादेव।